मेरे नाम है अमंद्स चान और आपका हमारे चैनल टेक्सेंफेक्स में फिर से बहुत-बहुत सवागा देगा इस आज की वीडियो में आपर हम लोग आउनर का 10 लाइट को अन्बॉक्स करने वाले यहां पर यह तीन वेरियंट में अवलेबल है यहां पर 3GB RAM, 4GB RAM और 6GB RAM तो 34GB RAM प्लस 64GB internal storage वाला मॉडल है यहां पर कुछ हाईलाइट्स दिये हैं प्राइस यहां पर MRP मेंचन है 16999 लेकिन यहां पर flip card की sale में अगर आप खरीदेंगे और फिर किसी भी sale की time पर खरीदेंगे तो आपको बहुत ही सस्ता पड़ेगा यह मुझे सिर्फ 9000 का पड़ा है तो यहां पर phone का dip book हम लोगों कर दिया unbox और अभी निकलता है अंदर phone यहां पर यहां पर यहां पर इस phone को open करें तो यहां पर देखने में काफी सुन्दर सा लग रहा है और जो back design है वो काफी अच्छी है glass पूरा back है आपको तो यहां पर देखते हैं color काफी अच्छा लग जाता है और 3400 मेंच की बैटरी मिल जाती है इसके अंदर तो यहां पर ऐसा कुछ लोग आता है अगर स्क्रीन की बात करें तो यहां पर आपको फुल एज़डी प्लस की 6.21 इंच की वाटरॉप नौच वाली डिस्प्ले मिल जाती है तो वो चीज अच्छा है आपको राइ यहां पर टॉप में आपको शाद जो सिम ट्रे वो पड़ी मिलती है और एक नौइस कैंसिलेशन माइक है तो वाइस यहां पर सिम ट्रे को भी ज़रा अम लोग निकाल कर देख लेते हैं कि कॉन्फिगरेशन जो है में लोग है तो यहां पर आप डेडिकेटेड इमेरी कार् एक सिम ऑ्जेक्टर टूल मिल जाता है और यहां पर आपको एक तीप्यू केस मिल जाता है जो कि पहले कर ठीक है लेकिन बाद में कुछ खास ऐसा मतलब हैं नहीं नापर सीघ्ट की बात करें तो दो फोन के colors जो है वो काफी अच्छे लग रहे है देखने में full HD plus की screen है 6.21 inch की वो काफी अच्छी लग रही enhanced version लग रहा है मतलब बहुत ही सही लग रहा है गेम खेलने में असानी होगी तो यहां पर अपनों के about phone वाले section में आते हैं तो device का नेम onate and light जो हमनों का EMUI UI version पढ़ा है तो वह साथ है अभी ज़रा हम लोग बात कर लेते हैं camera के इसके बाद बात करेंगे PUBG की तो back में आपको 13 plus 2 megapixel camera मिलता है f1.8 और f2.4 aperture के साथ friend में आपको यहां पर friend camera के बात करेंगे अभी ज़रा हम लोग back camera एच्छे से देख लेते हैं कुछ sample shots मैं यहां पर लेता हूं और देखता हूं क्या क्या है क्योंकि इसमें कई सारे नए modes दिए गए हैं जैसे कि हम लोग अगर यहां पर एक photo प्लिक करें पहले तो यहां पर chroma boost का भी एक option है तो यहां पर हम लोग ज़रा इसको क्लिक करते हैं इस वाले image को तो अभी ज़रा इस वाले image को देखा है तो colors आप देख सकते हैं बहुत ही enhanced आएं और मतलब colors बहुत ही खिले हुए लग रहा है क्योंकि यहां पर lighting condition काफी ठीक है इसके लवगा इसके लवगा बहुत सारे modes दिए गए हैं जैसे कि main यहां पर एक aperture mode तो यहां पर क्या है कि आप अपने हिसाब से अपने aperture को shift कर सकते ह है 0.95 से लेकर देख सकते हैं आप मतलब जैसा आपको aperture रखना जितना blur रखना वो उस हिसाब से portrait mode भी आपकर यहां पर दिया गया इसमें कुछ-कुछ यहां पर आपको iPhone की तरह दिया गया है अलग-अलग portrait mode में lighting mode जैसे की street lighting studio lighting तो यह सारी चीजे हैं bouquet mode को आप on off दोनों क कर सकते हैं जैसा भी आपको मतलब चाहते हैं तो वह यहां पर option दिया गया इसका लाव वीडियो mode मोर में आप देख सकते हैं ए-a-r lens का भी mode दिया गया है वह चीज़ बहुत ही सही है मतलब आप ए-r लगा सकते हैं यहां पर ए-a-a-i camera दिया गया है जो maximum resolution आप 8 Megapixel का आप और वाटर माग भी आप लगा सकते हैं जैसे कि नीचे लिख्या आएगा शॉर्ट ऑन ओन टेन लाइट ऐसा कुछ तो यहां पर जरा हम लोग देखते हैं क्या वाटर माग के तो यहां पर दिखते हैं नीचे लिखा हुआ है ऑन टेन लाइट ए-a-i तो मतलब ए-a-i camera यहा काफी सही दिया गया इसका क्योंकि यहां पर फ्रेंट के अपना आपको मिल जाता है 24 मेगा पिक्सल का एफ 2.0 एपरचर इसाथ फूल एच्जडी की रिकॉर्डिंग होती है यहां पर यहां पर मिरर का ऑप्शन आगया मिरर ओन या ओफ तो यहां पर अगर सैंपल शॉट क की बात करें तो सैंपल शॉट को भी हम लोग ज़रा ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसी फोटो आई है फिलाल का इस फ्रेंट कैमरा काफी ज्यादा अच्छा लगा मेरे को क्योंकि 24 मेगा पिक्सल के यामरा आपको फ्रेंट मिल जाता है काफी अच्छा कैमरा है काफी ज इस वाली फोटो की अगर बात करी जाए तो इस वाली फोटो में आप देख सकते हैं यहां पर जो हम लोगों को डेसलर था वो पूरा ब्लर हो गया है और मेरी इमेज थी वह क्लियर आई हुई है हला कि थोड़ा बहुत साइड में अज़े नहीं क्लियर नहीं कर पाया है ले यहां पर अगर हम लोग देखें तो हम लोग पहले आफ करते हैं वन तू तो यहां पर जैसी मतलब जैसे हाथ लगाओ जस्ट तुरण खुल जाता है उतना फास नहीं कह सकते हम लोग क्योंकि यहां पर जब मैं हाथ लगाता हूं उससे थोड़ी सी देर में खुलता है तो कर दो कि वोतिना कुछ खास नहीं है यह वो सकता है सटार्टींव में कुछ खास नहीं हूं बाकि अगर फेस अनलग हो हम लोग चैक करें तो लिको देखते हैं कि shocks यहां पर आपने देखा झैसे कि तरफ लगाते है तो पुछ मिली सेकंड का यहां पर टाइम लेता है और बस मतलब कुछ मिली सेकंड का टाइम देता फिर इसके बाद खुलता तो उतना फास नहीं है लेकिन हाँ फिर भी ठीक है कि यहां पर पीछे से लाइट आ रही है अब गाई यहां पर लास्ट चीज की बात करते हैं वह पब जी क्योंकि यहां पर पब जी के लिए बहुत ही इ खा़ दूँगा यहां पर ट्रेंग मोड नहीं दिखाऊंगा मैं क्याएग नहीं होता तो यहां पर आप देको कि कुछ खास लाइग वैग नहीं हो रहा है और क्योंकि यहां पर टू पॉइंट जिरो टर्बो मोड दिया गया तो वो चीज काफी अच्छी उसकी वास आपको गेम खेलने में काफी असानी होती है प्रब shooters मेरे आपसे request है अगर अभी तक आपनोंने वीडियो को लाइक नहींग नियत किया है तो फ्रेम ड्रॉप यज़ फिर ऐसा रुक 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 के चल रहा है तो वो सब देखने को नहीं मिल रहा है यहाँ पर उनलोब जरा बगगी चला कर भी दिखाते हैं और थोड़ा स्पीड में ताकि आप वह समझ में आजाएगा कि लैग हो रहा है या नहीं हो रहा है या नहीं हो रहा है तो वह आम लोग यहाँ पर देख लेते हैं तो फिलाल अभी मेरे को ऐसे कोई भी प्रोब्लम नहीं लग रहे हैं कुछ बी ऐसा सबकुछ normal नॉर्मली चल रहा है तो यहां पर हो सामने ही भगी घटी लिए तो यहां पर लोगी भी चला रहे हैं तो अभी आप देख सकते हैं कितना भी तेस्ट चलाओ ऐसे टर्न करो तो भी कोई फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिल रहा है और हम लोग सड़न थोड़ा से ताकी समझ में आ जाए हम आपर एकदम से गेंड को पूरा लोड कर प करते हैं वीडियो काफी लंबा हो गया और लिडी तो मेरे साथ से आपको समझ में आ गया होगा इसी रेटर आपको कोई भी क्वेरी हो या कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जबूचना मेरे से मैं रिप्लाइब करने की पूरी कोशिश करूँगा कर दीजेगा अगर आप लोगोने चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबा दिए कि हम लोग ऐसे वीडियो रेगुलर्ली अप्लोड करते रहते हैं तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियों के और तब तक के लिए बाए बाए टाटा